हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे बेस्ट 300 करंट अफेयर सीरीज का सेट नंबर 4। इसमें हम लोग November 2022 और December 2022 के करंट अफेयर कवर करते हैं। तो आते हैं पहले करंट अफेयर पे। नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र new Delhi international arbitration centre के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यहाँ पे मैं ऑप्शन ए पढ़ूंगा, सीधे आंसर बताते हुए चलूंगा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Hemant Gupta. New Delhi international arbitration centre के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा हेमंत गुप्ता को। नेक्स्ट आते हैं, कॉप 27 के दौरान किस संस्था ने सभी के लिए प्रारंभिक चेतावनी की कार्यकारी कार्य योजना executive action plan of early warning for all शुरू की है? सही आंसर यहाँ पे होगा option C world meteorological organisation W M O ने। कॉप 27 के दौरान किस संस्था ने executive action plan of early warning for all शुरू की है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा W M O world meteorological organisation ने। नेक्स्ट आते हैं, किस केंद्रीय मंत्रालय ने भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण आयोजित किया? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा गृह मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने। किस केंद्रीय मंत्रालय ने भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण आयोजित किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा गृह मंत्रालय ने। नेक्स्ट आते हैं, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता का विषय क्या है? सही आंसर यहाँ पे होगा option C both A and B, one earth one family one future या वसुधैव कुटुंबकम। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option C both A and B. Next आते हैं, नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड्स किस क्षेत्र में प्रदान की गई सराहनीय सेवाओं के लिए दिए जाते हैं? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नर्सिंग के लिए। नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड्स किस क्षेत्र में प्रदान की गई सराहनीय सेवाओं के लिए दिए जाते हैं? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा नर्सिंग। नेक्स्ट आते हैं, वीर गार्जियन 2023 अभ्यास भारत और किस देश के बीच होने वाला पहला द्विपक्षीय बाइलेटरल हवाई अभ्यास है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा जापान। वीर गार्जियन 2023 अभ्यास भारत और किस देश के बीच होने वाला पहला द्विपक्षीय बाइलेटरल हवाई अभ्यास है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा भारत और जापान के बीच। नेक्स्ट आते हैं, राष्ट्रीय किसान दिवस किस नेता की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह। राष्ट्रीय किसान दिवस किस नेता की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह। और किस दिन मनाते हैं नेशनल फार्मर्स डे? तेईस दिसंबर को, तेईस दिसंबर को। नेक्स्ट आते हैं, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ युवा शोधकर्ताओं का सप्ताह 2022 कार्यक्रम आयोजित किया? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ युवा शोधकर्ताओं का सप्ताह 2022 कार्यक्रम आयोजित किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा जर्मनी के साथ। नेक्स्ट आते हैं, सोशल स्टॉक एक्सचेंज स्थापित करने के लिए किस संस्था किस संस्थान को सेबी से मंजूरी मिली? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा एनएसई को। सोशल स्टॉक एक्सचेंज स्थापित करने के लिए किस संस्थान को सेबी से मंजूरी मिली? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा एनएसई को। अच्छा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है सेबी की चेयरपर्सन कौन है। नेक्स्ट आते हैं, किस केंद्रीय मंत्रालय ने राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम को अधिसूचित किया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Ministry of new and renewable energy. किस केंद्रीय मंत्रालय ने राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम को अधिसूचित किया है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। और यहाँ से आपको याद क्या रखना है, ये जो प्रोग्राम है नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम, ये कब से कब तक चलेगा? तो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 से 2025-26 तक। नेक्स्ट आते हैं, हाल ही में लोकसभा में पेश किए गए जन विश्वास विधेयक का उद्देश्य क्या है? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी, व्यापार करने में आसानी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। हाल ही में लोकसभा में पेश किए गए जन विश्वास विधेयक का उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा व्यापार करने में आसानी। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्थान ने सरकारी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ सुरक्षा अभ्यास best security practices in government sector के लिए डीएससीआई ईआईएसएस अवार्ड जीता? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूआईडीएआई ने। और यूआईडीएआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Unique identification authority of India. किस संस्थान ने सरकारी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ सुरक्षा अभ्यास के लिए डीएससीआई ईआईएसएस अवार्ड जीता? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूआईडीएआई। और यूआईडीएआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Unique identification authority of India. और यूआईडीएआई के सीईओ कौन है? सौरभ गर्ग।
सौरभ गर्ग। नेक्स्ट आते हैं, हाल ही में खबरों में रहे 103वें संविधान संशोधन में क्या पेश किया गया था? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% कोटा ईडब्ल्यूएस। हाल ही में खबरों में रहे 103वें संविधान संशोधन में क्या पेश किया गया था? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% कोटा। नेक्स्ट आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम ने भारत में किस कंपनी को 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, एचडीएफसी ने। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम ने भारत में किस कंपनी को 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, एचडीएफसी को। नेक्स्ट आते हैं, फोर्ब्स की विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग बेस्ट एम्प्लॉयर्स रैंकिंग 2022 की शीर्ष 100 रैंक में एकमात्र भारतीय कंपनी कौन सी है? सही आंसर यहाँ पे होगा option A Reliance Industries. Forbes की विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग बेस्ट एम्प्लॉयर्स रैंकिंग 2022 की टॉप 100 रैंक में एकमात्र भारतीय कंपनी कौन सी है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा रिलायंस इंडस्ट्रीज। और टॉप पे कौन है? तो टॉप पे साउथ कोरिया की कंपनी है सैमसंग, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स। नेक्स्ट आते हैं, कॉप 27 की मेजबानी किस देश ने की? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा मिस्र या इजिप्ट बोलते हैं। कॉप 27 की मेजबानी किस देश ने की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इजिप्ट ने। और इसके अलावा आपको याद क्या रखना है यहाँ पे, लॉस एंड डैमेज फंड किस सम्मेलन में स्टैब्लिश हुआ था? तो कॉप 27 में। दूसरा जो पॉइंट आपको याद रखना है, कॉप 28 कहाँ पे होगा? तो कॉप 28 होगा आपका यूएई में। कॉप 28 कहाँ पे होगा? यूएई में। और कॉप 28 के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है सुल्तान अल जाबेर। तो आपको याद क्या क्या रखना है, सबसे पहले कॉप 27 कहाँ पे हुआ? इजिप्ट में। लॉस एंड डैमेज फंड किस सम्मेलन में स्टेब्लिश हुआ? तो कॉप 27 में। कॉप 28 कहाँ पे होगा? यूएई में। और कॉप 28 के लिए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है सुल्तान अल जाबेर को। नेक्स्ट आते हैं, एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम के कप्तान के रूप में किसे नामित किया गया था? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हरमनप्रीत सिंह को। एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम के कप्तान के रूप में किसे नामित किया गया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा हरमनप्रीत सिंह को। अच्छा, अभी हाल ही में हॉकी इंडिया ने किसे भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया मुख्य कोच नियुक्त किया है? तो उनका नाम है क्रेग फुलटन, जो कि किस देश से है? दक्षिण अफ्रीका से। और एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 किस टीम ने जीता है? कौन सी कंट्री ने? तो जर्मनी ने। जर्मनी ने हराया किसे? बेल्जियम को। नेक्स्ट आते हैं, किस नेता की जयंती पर जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा। किस नेता की जयंती पर जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा। और कब मनाते हैं? तो लास्ट ईयर ही गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था 15 November को। जनजातीय गौरव दिवस कब मनाते हैं? 15 November को। नेक्स्ट आते हैं, किस संगठन ने state of the global climate in 2022 report जारी की? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा डब्ल्यूएमओ। किस संगठन ने state of the global climate in 2022 report जारी की? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूएमओ ने। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा देश भारत को एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की आपूर्ति करता है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी रसिया, रूस। कौन सा देश भारत को एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की आपूर्ति करता है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा रूस। नेक्स्ट आते हैं, पुष्प कमल दहल प्रचंड को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नेपाल। पुष्प कमल दहल प्रचंड को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नेपाल। और इसके अलावा नेपाल के नए राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया है? तो उनका नाम है रामचंद्र पौडेल। नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। और नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? रामचंद्र पौडेल। नेक्स्ट आते हैं, सफल लिस्टिंग पर केस स्टडी के लिए यूएस ट्रेजरी द्वारा भारत के किस म्यूनिसिपल बॉन्ड का चयन किया गया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बड़ोदरा। सफल लिस्टिंग पर केस स्टडी के लिए यूएस ट्रेजरी द्वारा भारत के किस म्यूनिसिपल बॉन्ड का चयन किया गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा वडोदरा। और इसके अलावा आपको यहाँ पे याद रखना है, एक बुक है जिसका टाइटल है ऑल अबाउट म्यूनिसिपल बॉन्ड। इसे किसने लॉन्च किया है? तो US embassy and the treasury department ने। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्था ने केंद्रीय उत्पाद शुल्क और सेवा कर समझौता आयोग की स्थापना की है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सीबीआईसी ने। और सीबीआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Central board of indirect taxes and custom. किस संस्था ने केंद्रीय उत्पाद शुल्क और सेवा कर समझौता आयोग की स्थापना की है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा सीबीआईसी ने। नेक्स्ट आते हैं, रेल मंत्रालय के स्टेशन पुनर्विकास अभियान के तहत घोषित नई योजना का नाम क्या है? सही आंसर यहाँ पे होगा option C, Amrit Bharat station scheme. Rail मंत्रालय के स्टेशन पुनर्विकास अभियान के तहत घोषित नई योजना का नाम क्या है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, Amrit Bharat station scheme. Next आते हैं, गृह मंत्रालय और किस राज्य ने जेड यू एफ सशस्त्र समूह के साथ संचालन समझौते की समाप्ति पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, मणिपुर। गृह मंत्रालय और किस राज्य ने जेड यू एफ सशस्त्र समूह के साथ संचालन समझौते की समाप्ति पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, मणिपुर। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्था ने अनुकूलन gap report, adaptation gap report 2022 जारी की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, यूएनईपी ने। किस संस्था ने अनुकूलन gap report, adaptation gap report 2022 जारी की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, UNEP, United Nation Environment Programme ने। नेक्स्ट आते हैं, खबरों में रहा Mangdechhu hydro electric power project Bharat ने किस देश को सौंपा था? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, भूटान को। खबरों में रहा Mangdechhu hydro electric power project Bharat ने किस देश को सौंपा था? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, भूटान को। और आपको याद क्या रखना है यहाँ पे, 720 मेगावाट का था। और किस कंपनी को सौंपा है? तो उस कंपनी का नाम है Druk green power corporation, short में बोलते हैं डीजीपीसी। नेक्स्ट आते हैं, किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2023 टूल किट लॉन्च किया? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जल शक्ति मंत्रालय ने। किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2023 टूल किट लॉन्च किया? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जल शक्ति मंत्रालय ने। नेक्स्ट आते हैं, किस केंद्रीय मंत्रालय ने सिटी फाइनेंस रैंकिंग 2022 लॉन्च की? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। किस केंद्रीय मंत्रालय ने सिटी फाइनेंस रैंकिंग 2022 लॉन्च की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। और इसके अलावा सिटी ब्यूटी कंपटीशन भी किसने लॉन्च किया है? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा शहर वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का मेजबान है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी, लंदन। कौन सा शहर वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का मेजबान है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, लंदन। और थीम क्या थी? एग्जीबिशन की थीम क्या थी? The future of travel starts now. याद क्या रखना है, वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का मेजबान कौन सा शहर था? लंदन। और इस एग्जीबिशन की थीम क्या थी? The future of the travel starts now. Next आते हैं, किस देश ने सबसे पहले विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाने का सुझाव दिया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा जापान ने। किस देश ने सबसे पहले विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाने का सुझाव दिया था सुझाव दिया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा जापान ने। और विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाते हैं? पाँच November को, पाँच November को। नेक्स्ट आते हैं, नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम किस केंद्रीय मंत्रालय की एक पहल है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय की। नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम किस केंद्रीय मंत्रालय की एक पहल है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा ग्रामीण विकास मंत्रालय की। और इसे लॉन्च कब किया गया था? 21 मई 2021 को। और एक करंट अफेयर में क्यों बना हुआ है? तो जो मनरेगा के तहत जो जियो टैग हो रहा है ना, ये किसके थ्रू हो रहा है? नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत ही। नेक्स्ट आते हैं, उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए गठित पैनल के प्रमुख कौन है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी के राधाकृष्णन। उच्च शिक्षण संस्थानों के <coughs> मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए गठित पैनल के प्रमुख कौन है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा के राधाकृष्णन। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्थान को G twenty science working group के सचिवालय के रूप में नामित किया गया है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आईआईएससी बेंगलुरु को। किस संस्थान को G twenty science working group के सचिवालय के रूप में नामित किया गया है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा आईआईएससी बेंगलुरु को। नेक्स्ट आते हैं, कॉलिंस डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पर्मा क्राइसिस को। कॉलिंस डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पर्मा क्राइसिस को। और इसके अलावा ऑक्सफोर्ड के द्वारा जो वर्ड चुना गया है 2022 के लिए कौन सा है? गॉब्लिन मोड। और कॉलिंस द्वारा पर्मा क्राइसिस है। और मेरियम वेबस्टर द्वारा कौन सा वर्ड है? Gas lightning. मेरियम वेबस्टर द्वारा कौन सा है? Gas lightning. और कैम्ब्रिज के द्वारा जो वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना गया वो कौन सा है? होमर। नेक्स्ट आते हैं, भारत ने तमिलनाडु में शहरी सेवा में सुधार के लिए किस संस्था के साथ 125 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण सौदे पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी के साथ। भारत ने तमिलनाडु में शहरी सेवा में सुधार के लिए किस संस्था के साथ 125 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण सौदे पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा एडीबी के साथ। नेक्स्ट आते हैं, किस देश ने बिडो उपग्रह नेविगेशन प्रणाली का शुभारंभ किया? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा चीन ने। किस देश ने बिडो बिडो उपग्रह नेविगेशन प्रणाली का शुभारंभ किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चीन ने। नेक्स्ट आते हैं, भारत का जो इंडियन सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है उसका नाम क्या है? I R N S S, जिसे बोलते हैं नाविक। और I R N, I R N S S का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian regional navigation satellite system. Next आते हैं, भारत की भाषा विविधता को मैप करने के लिए गूगल द्वारा वित्त पोषित डिजिटल प्रोजेक्ट का नाम क्या है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा प्रोजेक्ट वानी। भारत की भाषा विविधता को मैप करने के लिए गूगल द्वारा वित्त पोषित डिजिटल प्रोजेक्ट का नाम क्या है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा प्रोजेक्ट वानी। नेक्स्ट आते हैं, अच्छा इसमें किस किस का कोलेबोरेशन है? तो जो प्रोजेक्ट वानी है इसमें गूगल के साथ साथ है आई I S C और आर्ट पार्क। नेक्स्ट आते हैं, किस देश ने November 2022 तक दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन शुरू की है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा स्विट्जरलैंड ने। किस देश ने November 2022 तक दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन शुरू की है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा स्विट्जरलैंड। और सुपर वासुकी, जो सुपर वासुकी है यह भारत की सबसे लंबी और भारी मालगाड़ी है। नेक्स्ट आते हैं, November 2022 तक पृथ्वी से लॉन्च किया गया अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट कौन सा है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा फाल्कन हेवी। November 2022 तक पृथ्वी से लॉन्च किया गया अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट कौन सा है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा फाल्कन हेवी। और लॉन्ग मार्च किस देश का रॉकेट है? चाइना का। और पी एस एल वी हमारे देश का रॉकेट है। अच्छा, P S L V C forty one से कुछ याद आया? जो जो नाविक है ना हमारा नेविगेशन सैटेलाइट, ये जो लॉन्च हुआ था किससे हुआ था? P S L V C forty one से। नेक्स्ट आते हैं, दक्ष किस संस्था द्वारा संचालित भुगतान धोखा धोखाधड़ी रिपोर्टिंग मॉड्यूल है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आरबीआई। दक्ष किस संस्था द्वारा संचालित भुगतान धोखाधड़ी रिपोर्टिंग मॉड्यूल है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा आरबीआई। नेक्स्ट आते हैं, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल में। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट आते हैं, शिक्षा मंत्रालय के प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स के अनुसार 2020-21 में कितने राज्यों ने लेवल टू ग्रेडिंग प्राप्त की? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा सात राज्यों ने। शिक्षा मंत्रालय के प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स के अनुसार 2020-21 में कितने राज्यों ने लेवल टू ग्रेडिंग प्राप्त की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा सेवन। यहाँ पे डिटेल गिवन है, मैंने पीडीएफ, मैं पीडीएफ डाल दूंगा टेलीग्राम पे, आप वहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, भारत के चुनाव आयोग ने किस श्रेणी के लोगों के लिए रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रोटोटाइप विकसित किया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, घरेलू प्रवासी श्रमिक के लिए। भारत के चुनाव आयोग ने किस श्रेणी के लोगों के लिए रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रोटोटाइप विकसित किया है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, घरेलू प्रवासी श्रमिक के लिए। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय पोषक तत्व आधारित सब्सिडी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी योजना से जुड़ा है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए, रसायन और उर्वरक मंत्रालय। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना से जुड़ा है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, रसायन और उर्वरक मंत्रालय। नेक्स्ट आते हैं, किस भारतीय सशस्त्र बल ने ब्रह्मोस एयर लॉन्च मिसाइल के विस्तारित रेंज संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इंडियन एयरफोर्स, भारतीय वायुसेना ने। किस भारतीय सशस्त्र बल ने ब्रह्मोस एयर लॉन्च मिसाइल के विस्तारित रेंज संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, भारतीय वायु सेना ने। नेक्स्ट आते हैं, कौन सी संस्था भारत में हर साल सतर्कता जागरूकता सप्ताह विजिलेंस अवेयरनेस वीक मनाती है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी। कौन सी संस्था भारत में हर साल सतर्कता जागरूकता सप्ताह विजिलेंस अवेयरनेस वीक मनाती है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, केंद्रीय सतर्कता आयोग। और इसे कब से कब तक मनाया गया? कब से कब तक मनाया गया? इकतीस अक्टूबर से छः नवंबर तक। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है, तो आपको याद क्या रखना है, जो विजिलेंस अवेयरनेस वीक है कब से कब तक मनाया गया? इकतीस अक्टूबर से छः नवंबर तक। थीम क्या थी? Corruption free India for a developed nation. Theme क्या थी? Corruption free India for a developed nation. और अभी करंट में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, उनका नाम है पी के श्रीवास्तव, पूरा नाम है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय सेना ने किस शहर में सैनिकों के लिए पहला थ्री डी प्रिंटेड घर सौंपे हैं? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा अहमदाबाद में। भारतीय सेना ने किस शहर में सैनिकों के लिए पहला थ्री डी प्रिंटेड घर सौंपे हैं? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा अहमदाबाद। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्था ने phase two ballistic missile defence interceptor A D one missile का परीक्षण किया? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा डीआरडीओ। किस संस्था ने phase two ballistic missile defence interceptor A D one missile का परीक्षण किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा डीआरडीओ। और आखिरी Current Affairs पे आते हैं, नागरिकता अधिनियम जिसके तहत तीन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जानी है, किस वर्ष में अधिनियमित, अधिनियमित किया गया था? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए 1955 में। नागरिकता अधिनियम जिसके तहत तीन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जानी है, किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 1955 में। अब थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। The centre has decided to grant Indian citizenship to Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi and Christian. तो ये कहाँ से आ रहे हैं? कमिंग फ्रॉम अफगानिस्तान, बांग्लादेश और Pakistan, and currently living in two district of Gujarat under the citizenship act 1955। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1955। ठीक है, और यह जो एक्ट आया हुआ है ना, ये जो मूव है to grant citizenship under the Citizenship Act 1955 and not the controversial Citizenship Amendment Act 2019। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik IQ को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।